जब ग्रहन लगता है चाहे चंद्र ग्रहन लगे चाहे सूरी ग्रहन लगे ग्रहन काल में सामान्यतह सूतक लग जाता है विशेश तरह के नियम लागू हो जाते हैं और सूतक काल में बहुत सारी सावधानियों का पालन भी करना पड़ता है लेकिन चुकी ये ग्रहन भारत वर्ष में दिखाई नहीं देगा इसलिए किसी तरह के नियमों के पालन की कोई आवशक्ता नहीं होगी जहां पर ग्रहन दिखता है वहीं पर इसके सूतक के नियम लागू होते हैं और वहीं पर सावधानियों का पालन करना होता है भारत में ये ग्रहन नहीं दिखेगा इसलिए भारत में किसी तरह के सावधानी के पालन करने की आवशक्ता नहीं है सामान्यतह ग्रहन का नाम सुन करके गर्भवती महिलाएं घबरा जाती हैं लेकिन जैसा पहले भी कहा कि ये ग्रहन चुकी भारत में दिखाई नहीं देगा इसलिए गर्भवती महिलाओं को किसी तरह के चिंता की कोई जरूरत नहीं है आप ग्रहन काल में सो भी सकते हैं, खा भी सकते हैं, अपने डेली रूटीन के काम कर सकते हैं क्योंकि ग्रहन तो होगा लेकिन भारत वर्ष में दर्शनीय नहीं होगा